आईपियल का रोमान शुरू होने वाला है और सभी तिमे तैयारी में जुटी हैं इसी बीच राजिस्थान दोहल्स के दक्षन अफ्रीकी बल्लेबाज डेविड मिलर की हिंदी चर्चा का विशे बनी है आप भी सोच रहे होंगे कि आखिर डेविड मिलर को भला हिंदी क्या आती होगी दक्षन अफ्रीका में तो हिंदी बोली भी नहीं जाती आपका सोच न सही है दक्षन अफ्रीका में हिंदी नहीं बोली जाती लेकिन हिंदी दिवस यानि 14 सितंबर से पहले ही डेविड मिलर की हिंदी को लेकर सोशल मेडिया पर काफी चर्चा होने लगी है तो आईए बताते हैं आपको डेविड मिलर की हिंदी के बारे में दरसल हुआ यूँ कि कुछ दिन पहले राजिस्थान रोयल्स के फिल्डिंग कोच दिशान्त यागनिक ने ट्विट करके पूछा क्या कोई राजिस्थान रोयल्स का एड्मिन देखना चाहता है तो इस पर मिलर ने बॉलिवुड की ब्लॉक बस्टर फिल्म कभी खुशी कभी गम का एक मीम शेयर किया जिसमें लिखाता बस कीजिए बहुत हो गया या देखकर सोशल मीडिया यूजर चौक गए सभी के जहन में ये सवाल आया क्या दक्षिन अफरीकी बल्लिबाज मिलर को हिंदी आती है हलाकि उनके कमेंट को लाइक करने वालों की लाइन लग गई वहीं एक यूजर ने सवाल दाग भी दिया क्या आपको हिंदी आती है डेविड मिलर ने इसका जो जवाब दिया वो और भी ज़ाजारोचक है उन्होंने फिर से एक मीम शेयर किया इस बार उन्होंने टीवी शोग दादी का किरदार निभाने वाले अली असगर का फोटो शेयर किया इसमें लिखाता बस इत्तूसा इस जवाब से उनके तमाम भारती फैंस जूम उठे अब तो उनका यह जवाब सोशल मीडिया पर काफी पसंद किया जा रहा है वहें हिंदी दिवस पर तो इसकी बहुत ही ज़्यादा चर्चा हो रही है अब दूसरी ओर आईपियल की बात करें राजिस्तान का पहला मैच 21 सितंबर को पँजाब सूपरकिंग्स के साथ है वहीं पॉइंटेबल की बात करें तो जब आईपियल बीच में रोका गया था तब राजिस्तान की टीम पॉइंटेबल में पाच वें नंबर पे थी राजिस्तान ने साथ में से तीन मैच जीते हैं और उसके छे अंक हैं पॉइंट टेबल में राजिस्तान से उपर चेन्नेई सूपर किंग्स, दिल्ली कैपिटल्स, आर सीबी और मुंबई इंडियन्स हैं वहीं पंजाब, KKR और सुनलाइजर साधराबाद अभी राजिस्तान से नीचे हैं अब IPL में क्या होगा? इसका लोग इंतजार कर रहे हैं फिलहाल डेविड मिलर के हिंदी की काफी चर्चा है इस वीडियो में फिलहाल इतना ही हमारे वीडियो आपको कैसा लगा? नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं साथ ये भी बताएं कि आप किन किन विश्यों पर वीडियो देखना चाहते हैं हम आपकी पसंद के वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे और सबसे जरूरी बात हमारे चैनल एनन स्पोर्ट को सब्सक्राइब करना न भूलें इसी के साथ स्क्रीन पर दिखरा बेल आइकन भी दवा दें जिससे हमारी नई नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें झाल आपको मिलते रहें जिससे हमारे स्क्रीन पिलते रहें